Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग एकदम बढ़िया होंगे, ठीक ठाक होंगे। और आप सबको मैं एक बात बताना चाहती हूँ, पता है क्या, आप लोग मुझे कमेंट्स करते हो ना कि दी आप थोड़े से मोटे हो, थोड़े से पतले हो जाओ, है ना। तो <laughs> आपको एक बात बताऊँ, अभी मैं गाँव गई थी ना शादी में, सब लोगों ने मुझे ये बोला कि इतने पतले कैसे हो गए, ऐसा तुमने क्या किया। सच में सब मुझे यही बोले कि मेरी मम्मी ने मुझे बोला कि इस बार कितना पतला हो गया, ये कुछ खाती भी है कि नहीं खाती। मैं कहा नहीं मम्मी सब कुछ खाती हूँ, लेकिन मैं मेरे को पतला होना है तो इसलिए अब मैं थोड़ी सी डाइट पे भी हूँ। डाइट पे मतलब मैं फालतू का नहीं खाती, खाना खाती हूँ, हेल्दी खाना खाती हूँ बस। और बाहर की चीज़ें तो मैंने एकदम बंद की हुई हैं, कुछ तो कोरोना की वजह से, कुछ अपने अपने खुद को फिट रखने के लिए। अब क्या है ना, मैं मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कि मैं एक्सरसाइज वगैरह करूँ, तो उसके लिए टाइम नहीं निकाल पाती। तो मैंने सोचा भाई डाइट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, फालतू चीज़ों को छोड़ना होगा। अगर हमें हेल्दी रहना है तो फालतू चीज़ों को तो त्यागना ही होगा। तो चलिए अब मैं आप सबको दिखाती हूँ कि मुझे शादी में क्या मिला। तो देखिए मुझे मिली है ये वाली साड़ी और साड़ी के ऊपर कैश। तो हम लोगों में ऐसे होता है कि जब बहन बेटियों को शादी में बुलाया जाता है ना, तो फिर बहन बेटियों को जब विदा करते हैं तो कपड़े दे के ही करते हैं। तो साड़ी और साड़ी के ऊपर कैश रख देते हैं और साथ में मिठाई। तो इस तरीके से हम लोगों को विदा किया जाता है। और देखिए ये कपड़े किसको दिए जाते हैं, मतलब बहन बेटियों को दिए जाते हैं। जैसे कि भैया ने हमको बुलाया था, हम भैया की बहन हैं तो हमारे लिए भैया की भतीजी है उनके लिए, भैया की बुआ हैं उनके लिए भी इस तरीके से ये कपड़े दिए जाते हैं। अगर लड़के की पक्ष से कोई आता है, जैसे कि मेरे जो भैया है उनके ससुराल से कोई आएगा, तो उनको ये कपड़े वगैरह नहीं दिए जाते, उनको सिर्फ मिठाई दी जाती है, मिठाई से विदा किया जाता है। वो उल्टा हम लोगों को दे के जाते हैं, मतलब जो भी हमारे भैया की बहन है, बेटियां हैं, बुआ हैं, तो उन सबको वो पैसे दे के जाते हैं। तो इस तरीके से हम लोगों में शादी में होता है और ऐसे हम लोग विदा करते हैं। ये मैंने आपको दिखा दिया। और आपने बोला था कि दी आपका जो स्वेटर है ना बहुत ही सुंदर है, जो मैंने शादी में पहना था, और आप एक बार इसे दिखा देना और अपने शॉल को भी दिखा देना। तो चलिए पहले मैं आपको स्वेटर दिखा देती हूँ। आपको मेरा स्वेटर इतना ज़्यादा पसंद आया तो देखिए मेरा स्वेटर, ये है मेरा स्वेटर। और आपने ये कहाँ से लिया था मुझे मतलब बताना एक बार। तो ये मैंने लिया था लाजपत नगर से, हमारे पास में ही है, ज़्यादा दूर मार्केट नहीं है। तो वहाँ पे मैं एक बार गई थी, एक बार नहीं मतलब जाते ही रहते हैं, कोई ज़रूरत होती है तो। अब तो कोरोना की वजह से ना घर से थोड़ा सा हम लोग कम निकलते हैं, नहीं तो मार्केट तो घूमते ही रहते थे। तो ये मैं वहाँ से लेके आई थी और पहनने के बाद बहुत सुंदर लगता है। इसे आप स्वेटर के ऊपर डाल लीजिए तब भी अच्छा लगेगा, अगर आप जीन्स पहनते हो उसके ऊपर डाल लीजिए तो और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। सूट डालते हो तो सूट के ऊपर पहनिए, उसके ऊपर और भी सुंदर लगेगा। तो मैं इसे सूट और साड़ी के ऊपर दोनों के ऊपर डाल लेती हूँ, मुझे भी बहुत सुंदर लगता है। और ये ना थोड़ा सा जाली टाइप में है, तो लेकिन ऐसा नहीं है कि जाली टाइप में तो उस पर ठंड लगती है, बिल्कुल भी ठंड नहीं लगती क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म है। और अब मैं आपको दिखाती हूँ अपनी शॉल, जो आप सबको मेरी शॉल भी बहुत ज़्यादा पसंद आई। तो ये शॉल मैं पता है क्यों लेके गई थी, क्योंकि गाँव है ना, तो गाँव में क्या होता है, खुला हुआ होता है, वहाँ पे और ज़्यादा ठंड लगती है। तो भाई बच्चा भी सुरक्षा है, अगर मैं लेके नहीं जाती तो मेरी कुल्फ़ी जम जाती, बहुत हालत ख़राब हो जाती, क्योंकि वहाँ पे और ज़्यादा ठंड लगती है और हम लोगों को ज़्यादा लगती है क्योंकि आदत नहीं होती ना खुले में रहने की, तो इसलिए। तो ये है मेरी शॉल, ये देखिए पूरी शॉल ऐसे ही है, अभी मैंने डबल की हुई है ये। चलो आपको खोल के ही दिखा देती हूँ, नहीं तो आप कहोगे कि दिखाई भी वो भी ठीक से नहीं दिखाई। तो ये देखिए ये है मेरी शॉल, और शॉल भी मेरी बहुत ज़्यादा गर्म है, ये देखिए। ठीक है, तो आपको शॉल भी दिखा दी आपके कहने से, अपना स्वेटर भी दिखा दिया, मुझे शादी में क्या मिला आपको मैंने ये भी दिखा दिया। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स,
Oh, you make me wanna talk back, talk back to you. Say it, say it like that. If I hate you, then find someone.
आज मैं बनाने जा रही हूँ veg चीला, और इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा कटोरी ली है सूजी, जिसका हम हलवा बनाते हैं। और कई कमेंट्स तो मुझे ये आते हैं कि दी सूजी कौन सी होती है, तो मतलब जिसका हलवा बनाया जाता है वही सूजी की मैं बात कर रही हूँ। और आधा कटोरी मैंने यहाँ पे लिया है गेहूं का आटा, जो हम नॉर्मल अपने घर में खाते हैं, और आधा कटोरी ही मैंने यहाँ पे लिया है बेसन। और तीनों की क्वांटिटी मैंने बराबर मात्रा में ली है। लेने के बाद ये है मतलब दो मीडियम साइज़ के मैंने टमाटर लिए हैं, जिनको मैंने एकदम बारीक बारीक कट करके रखा हुआ है। ये मैंने लिए गाजर, और ये भी मैंने दो से तीन गाजर लिए मीडियम साइज़ की, जिनको मैंने कद्दूकस करके रखा हुआ है। यहाँ पे हैं ये शिमला मिर्च, इनको भी मैंने एकदम बारीक बारीक कट करके रखा हुआ है। और है प्याज, एक मीडियम साइज़ का प्याज है, थोड़ा सा है लहसुन, अदरक, इन सबको मतलब मैंने एकदम बारीक कट करके रखा हुआ है। आप चाहो तो इनको सबको मतलब मिक्सी जार में लेके अच्छे से ग्राइंड भी कर सकते हो, थोड़ा सा मोटा मोटा मतलब। और अगर आपको ऐसे ही पसंद है, थोड़ा सा मोटा मोटा दिखे उसमें, तो ऐसे भी आप खा सकते हो, ऐसे भी बना सकते हो। ये मैंने लिए हरी मिर्च, और हरी मिर्च तो मैं हर सब्जी में डालती हूँ क्योंकि मेरे घर में सबको पसंद है। अगर आपको पसंद नहीं तो आप इन्हें छोड़ सकते हो। और ये मैंने लिए मटर, तो देखिए मटर क्या है ना, थोड़ी सी मोटा दाना होता है तो चीले ठीक से नहीं बन पाएंगे, तो इसलिए मैंने क्या किया था, मटर को मिक्सी जार में डाल के और इसे हल्का सा दर दरदरा टाइप में मतलब पीस लिया था। तो इन सबको मैंने डाल दिया इसके अंदर। डालने के बाद अब अब मैं इन सबको अच्छे से मिला देती हूँ। और मेरी आवाज़ भी आपको ना थोड़ी सी भारी नज़र आएगी, नज़र नहीं मतलब सुनाई देगी, क्योंकि मेरे को कोल्ड हो रखा है इसलिए। और देखिए इन सबको मैंने मिला लिया। मिलाने के बाद आप चाहो तो इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हो अगर आपको पसंद है, नहीं है तो कोई बात नहीं।
और नमक तो इसमें डालना ही होगा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, और इसमें डालना होगा तो देखिए मैंने नमक लिया है। मैंने यहाँ पे डाली है इसमें काली मिर्च भी डाली है, क्योंकि काली मिर्च हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छी होती है। और थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है हल्दी पाउडर, ये मैंने इसमें डाला है चाट मसाला पाउडर, जिससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और हल्की सी मैंने इसमें डाली है लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि हरी मिर्च भी मैंने इसमें कट करके डाली हुई थी इसलिए। और काली मिर्च मैंने अभी नहीं डाली, मैं बाद में डालूंगी। तो मुझे लग रहा है मैं वो वो वाला मतलब रिकॉर्ड करना इसमें भूल गई थी जब मैंने काली मिर्च इसके अंदर डाली थी। तो देखिए थोड़ा थोड़ा पानी लेके, जो मैंने पानी लिया ये मैंने नॉर्मल पानी लिया है, पानी लेके मैं इन सबको अच्छे से मिला दूंगी। तो यहाँ पे मैंने इन सबको बहुत ही अच्छे से मिला दिया। मिलाने के बाद अब हमें क्या करना है, इसे रेस्ट करने के लिए कम से कम आधे घंटे के लिए छोड़ना है। तो देखिए मैंने एक जाली से इसे अच्छे से कवर कर दिया और मैं इसे छोड़ देती हूँ आधे घंटे के लिए, क्योंकि हमने इसमें सूजी डाली है ना, तो सूजी को सेट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो आधे घंटे का टाइम तो इसे देना ही है। तो देखिए यहाँ पे इसे पूरा आधा घंटा हो चुका है और आधे घंटे के बाद ही जो हमारी सूजी थी काफ़ी अच्छे से सेट हो चुकी है, फूल चुकी है इसके अंदर। और इन सबको मैंने दोबारा से मिला दिया। मैंने इसमें काली मिर्च पाउडर और डाला था और वो वाला मतलब डालते समय मैं रिकॉर्ड करना भूल गई थी, तो इसलिए मैं आप सबको बता रही हूँ। अगर आपको डालना पसंद है, आपको खाना पसंद है तो आप इसमें ज़रूर डालें। और ज़्यादा नहीं डाला था, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, मतलब एक चौथाई चम्मच के करीबन। डालने के बाद इन सबको मैंने अच्छे से मिला दिया और गैस पे मैंने रख दिया तवा गर्म करने के लिए, जिससे जो तवा है थोड़ा सा गर्म हो जाए। पहले मैंने तवे को एकदम तेज़ गर्म किया था, उसके बाद गैस को मैंने मीडियम फ्लेम पे कर दिया है। और यहाँ पे मैं ये चीला बना रही हूँ देसी घी में। आप चाहो तो जो भी खाना पसंद करते हो आप उसमें बना सकते हो। तो देखिए थोड़ा सा मैंने इसमें डाल दिया और डालने के बाद अब मैं इसे इस तरीके से आराम आराम से फैला दूंगी। अब यहाँ पे मैंने गैस को एकदम धीमा कर दिया, क्योंकि क्या होता है ना, जब गैस हाई फ्लेम पे होती है तो जो चीला होता है वो नीचे की साइड से जल जाता है और ऊपर से सिक नहीं पाता, इसलिए तो यहाँ पे कर दिया। अब क्योंकि इसमें जो मैंने सब्जियाँ डाली है थोड़ी सी मोटी होती है सब्जियाँ, तो जो हमारा चीला ठीक से नहीं फैल पाता, तो आप इस तरीके से फैलाएं जैसे मैं डाल रही हूँ, चारों तरफ इस तरीके से डाल के, क्योंकि ये मोटा है इसलिए। अगर ये पिसा हुआ होता, मतलब जो सब्जियाँ मैंने ली थी, अगर आप उन्हें मिक्सी जार में डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लोगे थोड़ा सा मतलब दरदरा टाइप में, तो फिर आपको इसे बनाने में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन हम लोगों को ना थोड़ा ऐसा ही पसंद है, तो इसलिए मैंने इनको ग्राइंड नहीं किया, मटर को किया था बस, क्योंकि मटर थोड़ी सी मोटी होती है तो उससे चीला बन नहीं पाता, फट जाता है इसलिए। तो देखिए इसे मैंने फैला दिया, गैस को एकदम धीमा करके रखा हुआ है। अब मैं इसे सिकने के लिए छोड़ दूँगी और जब मुझे ऐसा लगेगा जो मेरा चीला है थोड़ा सा टाइट हो गया है, तब मैं इसे पलटूंगी। और इसे पलटने के लिए ना तो आप चाकू का इस्तेमाल करें, क्योंकि चाकू से क्या है ना, चाकू एकदम पतला होता है, नुकीला होता है, तो इसके जो किनारे हैं उनसे आप थोड़ा सा साइड में उठाएं इस चीले को, और जो आपका चीला है आसानी से निकल जाएगा। फिर आप इसे पलट दें। तो आप देख सकते हो ना किनारों से सिक गया एकदम। तो मैंने भी यहाँ पे चाकू ही लिया है, तो चाकू से जो हमारा चीला है फटता नहीं है। तो इस तरीके से मैंने लेके और चीले को पलट दिया। तो इसी तरीके से चारों तरफ घी लगा के चीले को मैंने बहुत ही अच्छे से सेक लिया। और ये हो गया आपका बहुत ही हेल्दी एक ब्रेकफास्ट, और जिसे खाने के बाद आपको कम से कम दो से तीन घंटे के लिए तो भूख लगने वाली नहीं है। फिर आप लंच में कुछ भी हल्का सा ले सकते हो अगर आपको हैवी नहीं लेना, क्योंकि जो चीला है आपको ऐसा लगे कि हैवी हो गया, लेकिन हैवी नहीं है, बहुत ही अच्छा हेल्दी एक चीला है ये।
और बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आता है, मेरे बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद है ऐसी चीज़ें। तो जब भी वो कुछ ऐसा बोलते हैं ना कि मम्मी कुछ ऐसा बना दो, तो मैं उनके लिए कोशिश करती हूँ कि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा हरी सब्जियाँ डालूँ, जिससे बच्चों को उसका फ़ायदा हो। हरी सब्जियाँ तो वैसे भी हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो देखिए इसे मैंने चारों तरफ से पलट के सेक लिया। आप चाहो तो इसे हरी चटनी के साथ या फिर नारियल चटनी के साथ, चाय के साथ सर्व करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वाद लगता है।
Oh, you make me wanna talk back, talk back to you. Say you.
आप सब भी आइए और आप सब भी हमारे साथ में ब्रेकफास्ट कीजिए। और ये वाला सीन ना आपको काफ़ी टाइम के बाद देखने को मिल रहा होगा कि हम लोग साथ में ब्रेकफास्ट कर रहे हैं। हम लोगों में होता ही ऐसे कि साथ में ना तो हम खाना खाते हैं ना ही ब्रेकफास्ट करते हैं। तो क्या है ना, मम्मी होती हैं जैसे कि, तो सबसे पहले मैं खाना मम्मी को दे देती हूँ, उसके बाद हस्बैंड बोलते हैं कि मुझे भी दे दो, तो हस्बैंड को भी दे देती हूँ, बच्चे बोलते हैं तो बच्चों को भी बोल देती हूँ। मतलब किसी की ना टाइमिंग ही नहीं है खाना खाने की या फिर ब्रेकफास्ट करने की। और ब्रेकफास्ट मेरे घर में क्यों नहीं बनता, क्योंकि अगर ब्रेकफास्ट कर लेते हैं ना फिर कोई खाना नहीं खाएगा, लंच नहीं करेगा, तो इसलिए हस्बैंड तो चले जाते हैं, फिर मैं किसके लिए बना के रखूँ। तो फिर मेरे घर में यही होता है कि मैं जो बनाती हूँ ना एक बार बना लेती हूँ, उसे आप लंच बोल लीजिए या फिर ब्रेकफास्ट बोल लीजिए। और जब किसी की इच्छा होती है कुछ खाने की तो वो बन भी जाता है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि वो लंच में ही बनेगा। जब भी किसी ने बोल दिया मुझे, मान लीजिए मम्मी ने बोल दिया कि आज शाम की जब चाय बनाओगे तो उसके साथ पकौड़े बना लेना, तो फिर मैं पकौड़े बना के दे देती हूँ। और फिर पकौड़े बनाने के बाद किसी को इतनी ज़्यादा भूख नहीं होती, तो इसीलिए मेरे घर का रूटीन ही आपको कुछ ऐसा नज़र आता है कि किसी की कोई भी टाइमिंग नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं इसका एंड कर देती हूँ। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करके जाना। फिर मुलाकात होगी नई वीडियो के साथ। बाय।